इस वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है PHIMOSIS. PHIMOSIS होता क्या है, PHIMOSIS होने के कारण क्या होते हैं, इसमें कौन-कौन से सिम्टम्स दिखाई देते हैं और इसका प्रॉपर रूप से डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से ट्रीटमेंट किया जाता है, उनकी संपूर्ण जानकारी Hindi में आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे PHIMOSIS होता क्या है। तो PHIMOSIS एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें लिंग के जो फोर स्किन वाला रीजन होता है, जैसे कि यहाँ पे आप इमेज में देख रहे हैं, ये फोर स्किन वाला पार्ट ये काफ़ी ज़्यादा टाइट हो जाता है और जब आप इसको पीछे खिसकाने की कोशिश करते हैं तो ये पीछे के साइड में भी नहीं जाता, इसमें सूजन आने लगती है और ये खासकर बच्चों और शिशुओं में देखा गया है। वैसे ये जो एडल्ट होते हैं उनमें भी ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, लेकिन जो इसके मेनली जो चांस होते हैं PHIMOSIS होने के वो ज़्यादातर बच्चों और शिशुओं में होने के चांसेस होते हैं। अगर हम बात करें PHIMOSIS के लक्षण, यानी जब ऐसी स्थिति हो जाती है तो PHIMOSIS में क्या-क्या लक्षण जो है वो दिखाई देते हैं, तो इसमें सबसे पहला लक्षण दिख-, दिखेगा मूत्र त्याग करते समय दर्द होना, यानी जब वो अपने यूरिन को आउटपुट करेगा तो उस समय उसको काफ़ी ज़्यादा पेन होगा, क्योंकि ये जो फोर स्किन का रीजन है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टाइटनेस महसूस होगी, जिसकी वजह से वो जब बाथरूम करने जाएगा तो उसको दर्द होगी। संबंध बनाते समय दर्द हो सकता है, या वो जैसे कि इंटरकोर्स कर रहा है तो उस वक्त भी उसको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। बार-बार गुप्तांग में संक्रमण होना, यानी को जो कि जेनाइटल आर्गन, कोई भी जेनाइटल आर्गन है तो इसमें इन्फेक्शन होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा रहता है। उत्तेजना में कमी होगी, पेनिस में सूजन आ सकती है। अब क्या होगा कि वहाँ पे जब ज़्यादा टाइटनेस महसूस होगी तो पेनिस का जो रीजन होगा वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सूजन देखने को मिल सकती है। पेशाब में अधिक बदबू आना, क्योंकि उस समय क्या होगा जब टाइटनेस ज़्यादा होगी तो पेशाब जो होगा वो हल्का फुल्का आएगा, जिसकी वजह से पेशाब में बदबू भी आ सकता है। पेनिस ग्लांस का रंग जो है वो लाल हो जाना, यानी जो पेनिस ग्लांस के नीचे वाला रीजन होता है वो का, उसमें काफ़ी ज़्यादा लालिमा आ सकती है। PHIMOSIS बढ़ जाने पर जो पेशाब होता है, यानी पेशाब करते समय फोर स्किन में सूजन आ सकती है। मतलब ये सारी जो है वो लक्षण दिखाई देते हैं जब किसी को PHIMOSIS की प्रॉब्लम होती है। अगर हम बात करें इसके कारण, यानी PHIMOSIS होने के मेनली कारण क्या होते हैं, तो इसमें जो कारण देखे गए हैं वो हो सकता है प्रोस्टाइटिस। इसमें क्या होता है, जो इसमें जो पेनिस के ऊपरी चमड़ी में जो है सूजन, लालिमा व दर्द होता है। कुछ इसी प्रकार ब्लेनाइटिस की प्रॉब्लम में भी पेनिस के ऊपरी चमड़ी में सूजन, लालिमा और दर्द होती है। सोराइसिस से इस रोग में त्वचा पर लाल धब्बे और पपड़ी बनने लगते हैं। लाइकेन प्लेनस, इसमें भी खुजलीदार चकते बनने लगते हैं। एक्जेमा हुआ या यूटीआई, यानी जिसको मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का संक्रमण हु-, हुआ है तो उसमें भी PHIMOSIS होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। अगर हम बात करें PHIMOSIS का किस प्रकार से जो है इसकी जांच की जाती है, तो इसमें यूरिन कल्चर की जाती है, जिसमें यूटीआई की जांच की जाती है, यानी यूरिन का सैंपल लेकर। शुगर लेवल चेक की जाती है, यानी जो फोर स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा टाइट हो गई है तो उस कंडीशन में शुगर जो है वो भी चेक की जाती है। खून की जांच, अब खून की जांच में सीबीसी की जा सकती है, जिसमें ये पता लगाया जा सकता है कि इन्फेक्शन की वजह से ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं आई है। अगर हम बात करें इसके ट्रीटमेंट की, तो मार्केट में आपको कई सारे क्रीम और ऑइंटमेंट मिल जाएंगे जो कि PHIMOSIS के ट्रीटमेंट में काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होते हैं। उनमें पहला जो क्रीम है वो है बेटनोवेट एन, जो कि आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। इसमें पाया जाता है बीटामेथासोन वैलेरेट एंड नियोमाइसिन। बीटामेथासोन जो कि एक स्टेरॉयड है, यानी जो सूजन को कम करने है। नियोमाइसिन जो कि एक antibiotic नेचर की medicine होती है। इसका कंपोजिशन जो है काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है PHIMOSIS के शुरुआती स्टेज में ट्रीट करने के लिए। अगर नेक्स्ट ऑइंटमेंट एंड क्रीम की बात करें तो वह है क्लोबेटासोल। क्लोबेटासोल जो कि five percent zero point zero five percent में आती है। ये भी medicine जो कि आर एस प्रिस्क्रिप्शन है, यानी किसी भी रजिस्टर मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वारा ही ये medicine आपको प्रिस्क्राइब की जा सकती है। क्लोबेटासोल ये भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है PHIMOSIS के ट्रीटमेंट में। अगर हम नेक्स्ट क्रीम और ऑइंटमेंट की बात करें तो वो है नोवोग्लेन। नोवोग्लेन जो कि जेनाइटल जो यानी जो जेनाइटल ऑर्गन के पास फोर स्किन रीजन में जो स्ट्रेचर्स होती है उसकी किटनुमा ये आती है, तो इसका उपयोग भी काफ़ी ज़्यादा किया जाता है PHIMOSIS के उपचार में। नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट क्रीम एंड ऑइंटमेंट जो है वो हाइड्रोकॉर्टिसोन। हाइड्रोकॉर्टिसोन जो कि एक स्टेरॉयड क्रीम है, इस क्रीम का वो उपयोग जो किया जाता है सूजन को कम करने के लिए। नेक्स्ट medicine की बात करें तो वो है क्रीम एंड ऑइंटमेंट जो कि हाइड्रोकॉर्टिसोन सॉरी नेक्स्ट की बात करें तो वो है क्रीम एंड ऑइंटमेंट जो कि आता है एरिथ्रोमाइसिन ऑइंटमेंट। ये भी काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है क्योंकि ये ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन ऑइंटमेंट होती है। ये भी PHIMOSIS की ट्रीटमेंट में काफ़ी ज़्यादा उपयोगी मानी जाती है। अगर हम बात करें कि जब इन सारे ट्रीटमेंट से उस बंदे को रिलीफ ना हो तो उस समय उसकी जो है डॉक्टर के द्वारा सर्जरी करने की सुझाव दी जाती है। जैसे कि आप लोग जानते ही खतना जिसको बोलते हैं, खतना उसमें क्या होता है कि जब खतना हो जाता है उस बंदे का तो उसको PHIMOSIS होने के कोई चांसेस नहीं होते, क्योंकि इसमें जो फोर स्किन का रीजन होता है उसको हटा दिया जाता है, जिससे वहाँ पे ना तो दर्द होगी, ना तो सूजन होगी, ना तो टाइटपन रहता है। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। अगर ऐसी वीडियो और चाहिए तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। Thank you दोस्तों।